तुम मुझे कैसे छोड़ सकते हो? और तुम चार्ली के साथ कैसे टहलने जा सकती हो और मेरे साथ नहीं? और यह क्या है? वाह, सेब का पेड़, कितना अच्छा। इस पर सेब है। मुझे कितनी भूख लगी है। मैं वास्तव में एक दो सेब खाना चाहती हूँ। वाह, ये कितना स्वादिष्ट है, बहुत अच्छा। मुझे इससे फ्रेंच फ्राइज बनाने की जरूरत है, लेकिन सही सेब तो बहुत ऊपर है। मैं वहाँ कैसे पहुँचूंगी? मेरे पास एक आइडिया है। मैं पेड़ को थोड़ा हिला सकती हूँ और सेब मेरी टेबल पर गिर जाएगा। इसके लिए मुझे बस हेलमेट पहनना है, क्योंकि ऊपर से कुछ भी गिर सकता है। देखो, मैंने तुमसे कहा था, यहाँ सेब है। वाह, यह क्या है? वाह, कूल। ये एक रसोई गैजेट है जो मुझे फ्रेंच फ्राइज के आकार में सेब का टुकड़ा काटने में मदद करेंगे। अब इसे शुरू करते हैं। वाह, यह काम कर रहा है, कितना अच्छा और बहुत स्वादिष्ट। और यह सब कुछ एक सेब के पैकेट में रखना बाकी है और इसे अपने भाई एलेक्स को परोस सकते हैं। चलो जल्दी से उसके पास चले। ओम, मैं ध्यान कर रहा हूँ ब्रिटनी। ओम, रास्ते में मत आओ। ओ नहीं ब्रिटनी, तुमने मेरे ध्यान को क्यों डिस्टर्ब किया? मैंने लगभग जेन को पकड़ लिया, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कुछ सेब फ्राई लाई हूँ। यह सामान्य फ्रेंच फ्राइज की तरह ही है, लेकिन सेब से बना हुआ। जल्दी से ट्राई करो। पसंद आया? मैंने बहुत कोशिश की। न्यूटेला बहुत स्वादिष्ट है। और यह क्या है? और वह कहाँ जा रहा है? वाह, यहाँ एक पूरी कंस्ट्रक्शन साइट है। ये सभी छोटे लोग अविश्वसनीय रूप से कुछ अच्छा बना रहे हैं। अरे, तुम यहाँ क्रेन पर क्या उठा रहे हो? वाह, ये खिलौना लॉग है। यह मुझे खाना बनाने में मदद कर सकता है। और मेरे पास एक शानदार आइडिया है। ये लॉग मुझे फ्रेंच फ्राइज की याद दिलाते हैं, लेकिन आमतौर पर नहीं, बल्कि चॉकलेट वाले। मैं खुद को छोटे लॉग के रूप में फॉइल मोल्ड बनाऊंगी। फिर मैं अपना फेवरेट न्यूटेला अंदर डालूंगी। कमेंट्स में लिखे, क्या आपको न्यूटेला पसंद है? एलेक्स और मैं उसे बहुत पसंद करते हैं। और अब इसे फ्रेम में डालना होगा और इसे जमने के लिए फ्रिज में रखना होगा। और अब मुझे क्या करना चाहिए?
No, no, no.
ठीक है, मैं सोशल मीडिया के लिए कुछ नई फोटो लेना चाहती हूँ। तैयार? खैर, काफी समय बीत चुका है। यह चॉकलेट फ्राइज को बाहर निकालने का समय है। वाह, ये बहुत अच्छा निकला। हमें इसे तुरंत टेस्ट करना होगा। हाँ, सब अच्छे से जम गया है। हम इसे निकालते हैं और इसे एलेक्स के पास ले जाते हैं। वाह एलेक्स, मैं तुम्हारे लिए चॉकलेट फ्राई लाई हूँ। एलेक्स कहाँ है? अजीब, मैं कमरे में उसका इंतजार करूंगी। वो कहाँ जा सकता है? ठीक है, अब बहुत समय से नहीं, और मैं और टॉलरेट नहीं कर सकती। वाह, कितना स्वादिष्ट है। ब्रिटनी को थोड़ा डराने का सही समय है। ओह, बैड मॉन्स्टर, उसने मेरा पैर पकड़ लिया। मम्मी, मैं मॉन्स्टर नहीं हूँ। ओह, क्या ब्रिटनी से लाई थी? वाह, चॉकलेट चिप्स, कूल। हमें इसे जल्दी आजमाना चाहिए। ये बहुत स्वादिष्ट है। 5 स्टार। अब हमें इन प्रिंगल्स को हिट करना होगा। मैं इस बॉल को फेंक रही हूँ। Hurray, strike! वाह, उनके अंदर कुछ और था, लेकिन अब यह एक चिप क्रम में बदल गया है। मुझे इसे आजमाना चाहिए। वाह, यह स्वादिष्ट है। काश मैं चिप्स से फ्रेंच फ्राइज बना पाती। वाह, मेरे पास एक अच्छा आइडिया है। मैं चिप्स के टुकड़ों को असली फ्रेंच फ्राइज में बदल सकती हूँ। मुझे बस एक अंडे को जार में तोड़ने और अच्छी तरह से हिलाने की जरूरत है। यह अविश्वसनीय रूप से स्वादिष्ट होगा। अच्छी तरह से मिलाया और इसे माइक्रोवेव में डाला। तैयार होने तक पकाते हैं। बिल्कुल सही। ओह, यह कितना गर्म है। अब सब कुछ निश्चित रूप से तैयार है। इसे बाहर निकालना होगा। वाह, यह कितना अच्छा बना। अब केवल सही स्टिक्स में काटने की जरूरत है। मेरे पास इसके लिए एक अच्छा गैजेट है। बस इसे जोर से दबाना है और सब कुछ सही टुकड़ों में कट जाता है। शानदार। बस इसे पैकेट में डालते हैं और चखने के लिए एलेक्स को दिया जा सकता है। यहाँ सबसे मुख्य बात बैलेंस बनाकर रखना है। मैं जरूर सफल होऊंगा। ओ, मैं लगभग गिर गया, लेकिन मैं अभी ठीक हूँ। मुझे सही बैलेंस मिला है। ओह हाय ब्रिटनी, क्या तुमने मेरे लिए कुछ लाया है? बढ़िया, मुझे बहुत भूख लगी है। फ्रेंच फ्राइज, लेकिन किससे बना हुआ? ठीक है, चलो ये ट्राई करता हूँ। वाह, चिप्स से बने फ्रेंच फ्राइज, बहुत। ओ नहीं, मैं गिर रहा हूँ। मैंने एक बहुत अच्छा स्कूल प्रोजेक्ट बनाया है, वॉल्केनो। हमें यह जांचना होगा कि यह काम करता है या नहीं। वाह, यह सच में काम करता है। कितना अच्छा। टीचर निश्चित रूप से मुझे ए देगी। मुझे कुछ खाना भी बनाना होगा। क्या ज्वालामुखी केवल इस तरह फूटेगा? हालांकि अभी भी गर्म है। मैं इस पर अपने फेवरेट खट्टे कैंडी को पिघला सकती हूँ। एलेक्स ने निश्चित रूप से अभी तक खट्टा कैरामल फ्राइज नहीं खाया होगा। वाह, वे कितनी जल्दी पिघल गए हैं। अब मोल्ड में सब कुछ डालते हैं और अब हम इसे बाहर निकालते हैं और देखो, बहुत बढ़िया। हमने अपने मजेदार कैरामल फ्राइज को एक पैकेट में रखा और फिर इसे जल्दी से एलेक्स की ओर ले जाते हैं। मशीन को सावधानीपूर्वक स्टार्ट करना जरूरी है ताकि ये सभी लूप से क्रॉस कर सके। वाह, कितना अच्छा। ओह, मैं ठीक हूँ। मैंने तुम्हारे लिए एक नया फ्रेंच फ्राइज बनाया है, इसे ट्राई करो। वाह, यह बहुत अच्छा लग रहा है। चलो इसे चखता हूँ। ओह, बहुत हार्ड है। क्यों? तो इसे चाटना होगा। वाह, मैंने निश्चित रूप से अभी तक कैरामल फ्राइज नहीं खाया है। मुझे यह बहुत पसंद आया। मैं इसे पूरा खाने के लिए तैयार हूँ। कूल रेसिपी, मैं इसे 5 स्टार देता हूँ।
डो, इसे रोल करना इतना मुश्किल क्यों है? ओह, मैं बहुत थक गई हूँ। और यह क्या है? यह बाइक की तरह दिखता है। और असल में एक चाकू है। वाह, यह अच्छा है। यह निश्चित रूप से डो को छोटे टुकड़े में काटने में मेरी मदद करेगा। मुझे लगता है एक बड़ा सा फ्रेंच फ्राइज बन जाएगा। सब कुछ कट गया है। मदद के लिए धन्यवाद, बाय। और अब हम सब कुछ एक बेकिंग शीट पर डालते हैं और इसे ओवन में सेकने के लिए भेजते हैं। जल्दी मिलते हैं फ्राइज। काफी समय हो गया, अब यह निश्चित रूप से तैयार हो गया होगा। वाह, सब कुछ तैयार है, कितना अच्छा। हमें जल्द से जल्द एक पैकेट में सब कुछ डालना होगा और इसे एलेक्स को सर्व करेंगे। वाह, यह असली फ्रेंच फ्राइज की तरह दिख रहा है। वाह, यह कूदने के लिए बहुत अच्छा है। मेरा बैलेंस बिगड़ गया। एलेक्स, एलेक्स, क्या तुम ठीक हो? मुझे पता है यह तुम्हारी मदद करेगा। मेरी नई फ्रेंच फ्राइज, जल्दी ट्राई करो। बेशक, चलो। वाह, यह नए तरह का लग रहा है। मैं कहता हूँ। वाह, यह अच्छा है, मुझे और दो। मैं निश्चित रूप से इस फ्राइज को 5 में से 5 दूंगा। फ्रेंच फ्राइज के इस ढेर से मुझे क्या बनाना चाहिए? हाँ, मुझे पता है। सबसे पहले मुझे एक बड़े कंटेनर की जरूरत होगी जहां मुझे केतली से पानी डालना होगा। यह मुश्किल हो सकता है, लेकिन इसे कर सकते हैं। अब हमें फ्राइज के लिए सभी पैकेजों को चमकीले रंगों में रंगने के लिए कुछ रंगीन पानी डालना होगा। यह बहुत खूबसूरत लगेगा। तैयार। अब महत्वपूर्ण ये है कि ये गिरना नहीं चाहिए। हमने सभी पैकेट्स को डाल दिया। अब हम अपने वर्किंग प्लेस को इससे सजा सकते हैं। इसे एलेक्स के पास ले जाने की जरूरत है क्योंकि उसका टेबल हमेशा खराब ही रहता है। ओ नहीं ब्रिटनी, मैं पकड़ता हूँ। तुम इतने सारे खाली फ्रेंच फ्राइज पैकेट्स क्यों लाई हो? क्या तुम इसे मेरे बोर्ड पर सजाना चाहती हो? लाओ, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। चलो इस बोर्ड को साफ करें। ये पैकेट्स उस पर बहुत अच्छे लगेंगे। अब सब कुछ तैयार है और अब तुम्हारा टेबल हमेशा सिस्टमेटिक रहेगा। तुम्हें बस इन सभी पैकेट्स में अपनी पेंसिल, मार्कर और दूसरी चीजों को डालकर रखना होगा। कम जगह में अच्छी तरह से रखना इतना आसान और सरल है। वाह, धन्यवाद। अब हम रंग लेते हैं, यह सही रहेगा। और इसमें अंडा डालते हैं। वाह वाह, ये कितना सुंदर लग रहा है। और लाइट बंद करने का समय है। हे भगवान, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। हाँ, ये एक विस्फोट है। ओ ओ ओ, मुझे खेद है, गलती से। क्या तुम भी वही सोच रही हो जो मैं सोच रहा हूँ? एक कलर कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन रेनबो के सभी रंग 100 गुना बेहतर हैं। यह हुआ ना? हाँ, यह निश्चित रूप से 5 स्टार लाइफ हैक है।
हाँ, इस बार यह निश्चित रूप से काम करेगा। तुम मेरे हो मेरे प्यारे, एक बार और हमेशा के लिए। अब मैं वह वहां है। जरूरत है किसकी? यहाँ क्या चल रहा है? अरे ब्रिटनी, ये सब बकवास करना बंद करो। इस स्कूल लाइफ हैक की जांच करो। चलो ट्राई करते हैं। क्या हम?
Okay.
तो बढ़ो आगे। तो यह बोतल एकदम सही है, इसे मेरे लिए छोड़ दो। मैं इस सोडा से जल्दी निपट लूंगा। सुपर, ठीक है। और इस तरह अंडा, हाँ या बैम। और ये यहाँ रहा। एक मोमबत्ती डालते हैं और उसे जलाते हैं। और ये रहा रियल मोमेंट। ओह, कुछ नहीं हो रहा है। खैर, हमारे पास बहुत सारी मोमबत्तियां हैं। और यह, ओह, यह बकवास है। 3 मोमबत्तियां। यह निश्चित रूप से काम करेगा। लाइफ हैक, रुको। ओह, 2 स्टार्स। हैप्पी बर्थडे! ये क्या गिफ्ट मेरे लिए? बहुत बहुत धन्यवाद। आह, वे कितने बड़े हैं, बोरिंग। ओह ब्रिटनी, ब्रिटनी देखो, हमें बस इस लाइफ हैक को किसी तरह ट्राई करना है। क्या कहती हो? ठीक है, हमारे पास उसके लिए सब कुछ है। चलो जल्दी करो। तो यहाँ अंडे हैं और यहाँ हमारे स्पार्कलर हैं। अब हम अंडे को ठीक से लगाएंगे और अब स्पार्क। यह तेजी से लक्ष्य की ओर बढ़ रहा है। आगे क्या होगा? ओह यार, यह काम किया। हाँ, और अंडा भी खराब नहीं हुआ।
Okay.
बहुत अच्छा, मुझे यह बहुत पसंद आया। स्वादिष्ट। तुम खाओगी? नहीं धन्यवाद। Life hack 5 star. तो टिकटॉक में नया क्या है? वाह, यह हुई ना बात। वाह, हमें बस इसे आजमाना है। चलो ब्रिटनी के पास जाता हूँ। ओह, योगा इस तरह कभी कभी यह मुश्किल होता है। अरे ब्रिटनी, तुम वहाँ क्या सो गई हो क्या? उठो, यह नए लाइफ हैक को चेक करने का समय है। तुम्हें यह कैसा लग रहा है? जल्दी करो, मेरे पीछे आओ। तो हम फ्रिज से सभी अंडे लेते हैं। ओह हाँ, यह वाला और यह यहाँ रख दिया। और यह केटल बेल। आउच! एलेक्स, तुम चीजों को मुश्किल बनाना पसंद करते हो। हमें केटल बेल की जरूरत क्यों है?
देखो यह कैसे किया जाता है। या चलो ऐसे। वाह, यह काम किया। चलो देखो मैं करके दिखाती हूँ। उप्स। <laughs> यह कितना मजेदार है। 5 स्टार। एलेक्स, मुझे खाना बनाने में डिस्टर्ब मत करो। तुम्हारे पास वहाँ क्या है? यह दिलचस्प है।
Okay.
खैर चलो इसे ट्राई करें। यह एक्वेरियम सही रहेगा। हाँ, ठीक है, चलो काम करते हैं। हमने सभी अंडे एक साथ रखे। यह हुई ना बात। बढ़िया। आप विनेगर। हाँ, यह मुश्किल है, गंदा। हम पूरे पैकेज को बाहर निकालते हैं। बढ़िया। अब थोड़ा इंतजार करना बाकी है। लगता है जल्दी तैयार हो जाएगा। हो गया। ओह, बहुत टाइम लग रहा है, मुझे नींद आ रही है। ओह, आखिरकार। सुनो, मुझे लगता है हमने कर लिया है। वाह, कितना अच्छा। वाह, वो ऐसे ही बन गए हैं। स्क्विज, मुझे स्क्विजेस बहुत पसंद है। <laughs> हम दिन भर इससे खेल सकते हैं। ये बहुत मजेदार है। 5 स्टार। <laughs> ये लो। <laughs> और यह आपके लिए। ओह, मैं कितना थक गया हूँ। क्या यह नहीं हो सकता? इतना अच्छा लाइफ हैक। खैर, नींद इंतजार कर सकती है। ब्रिटनी, मुझे आशा है तुम सोई नहीं होगी।
Okay.
अरे उठो बहन, हमारे पास एक जरूरी काम है।
Cool.
ठीक है, यदि तुम सोना चाहती हो तो मैं यह कूल लाइफ हैक खुद ही करूंगा। केवल इसके लिए सही सामान ढूंढना है। या हाँ, यह ठीक रहेगा। हाँ, ये वाला मैं इसे ले लेता हूँ। ओ ओ उफ, हाँ, ये शोर कैसा है? क्या कोई चोर आ गया है? बेहतर होगा तुम दूर रहो, मुझे कुंग फू आता है। ओ, यह कौन है? एलेक्स, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ठीक है, चलो इसे ट्राई करें। चलो बस चुप रहो, चलो चलते हैं। तो चलो लेगिंग लेते हैं और उसमें अंडा डालते हैं। हमारे अंडे के लिए एक असली मनोरंजक पार्क का इंतजाम करते हैं। <laughs> यह कितना मजेदार है।
उफ, माफ करो भाई। ओप्स, खैर वहाँ क्या है? क्या लगता है हमने कर लिया? अब हम पता लगाएंगे। थोड़ा और धैर्य ब्रिटनी। और अब यहाँ यह है असली मोमेंट। हम इसे साफ करते हैं, शेल हटाएंगे और इसे काटेंगे।
Oh no!
नहीं, यह बेकार है। यह भी ठीक वैसा नहीं है जिसकी जरूरत है। और यह, हाँ, यहाँ सब कुछ वैसा ही निकला जैसा उसे होना चाहिए। 4 स्टार, बुरा नहीं है। अरे ब्रिटनी, क्या तुम वास्तव में कुछ अच्छा देखना चाहती हो? कुछ मजेदार सा? हाँ, इसे पकड़ो। अब तुम सब कुछ देखोगी। चलो इसमें गुलाबी रंग डालते हैं और इसमें पीला और इसमें नीला। दूसरे रंगों को भी नहीं भूलना है। तो अब एक खाली सफेद कैनवास लेते हैं और बैम! हा! एलेक्स, तुम, अरे यह वास्तव में मजेदार है। मैं इसे महसूस कर सकती हूँ कि मेरा स्ट्रेस घट रहा है और मूड भी अच्छा हो जाता है। बस केवल उस पिक्चर को देखो, कितना सुंदर बना है। 5 स्टार। हा। चलते हैं। ये वाह, कितना कोक है। चीयर्स बहन। शर्त लगा लो, मैं एक घूंट में पूरी बोतल पी सकता हूँ। हाँ, मैं भी वो कर सकती हूँ। और अब हम कैंडी भर सकते हैं। बस यह गिरे ना। हाँ, वाह, हमें इसे दूसरी बोतल में भी डालने के लिए पानी की जरूरत होगी, जिसे मैंने अच्छी तरह से धोया है। और मैंने ऊनो कार्ड लिया है ताकि पानी ना गिरे। क्या तुम तैयार हो? फिर मैं इसे पलट देती हूँ। हुर्रे! चलो खींचते हैं। वाह, ये काम कर गया। देखो ये कितना सुंदर है। वाह, सही कह रहे हो, ये मस्त है। हमने अच्छा किया। वाह, मैं यह पहले ही देख चुका हूँ। यह भी। वाह वाह, यह लाइफ हैक जांच के लायक है। वाह, मैं यहाँ हरा लगाऊंगी और यह एकदम सही होगा। वाह, तुम मास्टर हो। धन्यवाद। देखो मुझे क्या मिला है। तुम क्या सोचती हो? हाँ, यह अच्छा है। एक सेकेंड, सभी रंग इकट्ठा कर लिया। चलो चलते हैं। अरे मेरे लिए रुको। ओह, मुझे दूध पिए बहुत समय हो गया है। <laughs> तुम्हारी मूछें बन गई हैं। <laughs> चलो, दूध डालने का समय है। बस एक सेकेंड।
अब क्या होगा? मुझे किस पेंट से शुरू करना चाहिए? चलो बैंगनी लेती हूँ। ओह, यह खुल क्यों नहीं रहा है? पेंट सूख गया है क्या? लाओ मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। चलो देखते हैं। मैंने आज पुशअप्स करके अपने हाथों को मजबूत बनाया है। और इसे कैसा रहेगा? उफ, चलो खुलो। आ, ये काम किया। <laughs> यह लो। हुर्रे! सभी रंग प्लेट पर है। अब केवल इसमें डालना है डिटर्जेंट। हाँ, इसे कॉटन स्वैब पर गिराकर दूध में डालना होगा। कूल! वाह, देखो, सुपर, हमने कर लिया। हाँ, हाई फाइव। मेरे बॉयफ्रेंड ने फूल भेजा है, कितना प्यारा। हेलो, क्या तुमने वह देखा? कहाँ? ओह, फूलों के साथ एक लाइफ है। आइडिया अच्छा है। ओ वाह वाह, क्या खुशबू है। अरे भाई, खाना बंद करो। चलो जूस बनाते हैं। ठीक है, मैं गाजर से शुरू करूंगा। एक सेकेंड, और यह हो गया। फिर मैं सैलरी डालूंगा। बहुत हरा। क्या तुम टमाटर के बारे में भूल गए? लाल रंग कोई बुरा नहीं होगा। और मैं पीला केला लूंगी। हाँ, ये कितना अच्छा है।
Okay.
अगर सब तैयार है तो आगे बढ़े। इस बीच हम खेल सकते हैं। <laughs> मैं जीत गई। आर्म रेसलिंग कैसा रहेगा? हाँ, मैं फिर से जीती। ओह ओह भाई जागो, देखो हमारा लाइफ हैक काम कर रहा है। वाह, ओ वाह, फूल कितने रंगीन हो गए हैं। ये तो बहुत अच्छा है। ला ला ला। ये ब्लॉगर्स भी ना। <laughs> यह funny होता है जब वो खुद को एक स्टार समझती है। क्या तुम एक नया लाइफ हैक देखना चाहती हो? हम एक बोतल में जेली बनाएंगे। कूल है ना? मुझे ये पसंद है। चलो करते हैं। <coughs> मेरे गले में खराश है, मुझे इसे कोक के साथ ठीक करना होगा। वाह, कितना स्वादिष्ट है। और मुझे कुछ कैंडी मिली। एक पैक काफी नहीं होगा, मैं एक ही बार में सब खोल देता हूँ। जितना ज्यादा उतना अच्छा। वाह, चलो उन्हें रंगों से छांटे। और वाह, देखो कितना अच्छा लग रहा है। मैं रेनबो के सभी रंगों को शामिल करूंगा ताकि वे खूबसूरती से झिलमिलाए। वाह, अब इसमें कॉर्न सिरप डालेंगे। चलो भाई, वाह बढ़िया। अब बोतल को फ्रिज में रखना होगा और इसके जमने तक इंतजार करना होगा। ओह, मुझसे और इंतजार नहीं हो रहा है। क्या तुम्हारे मुंह में भी पानी आ रहा है? वाह, कूल, हमने किया। ये कमाल का है। मुझे भी चाहिए। क्या मैं? हाँ हाँ बेशक।
सुपर! कितने सुंदर कैंडी है, ये बहुत स्वादिष्ट है। वाह, कूल लाइफ है। धन्यवाद भाई। ओह, मुझे बीमार होना बिल्कुल पसंद नहीं है। यह भयानक है। तुम्हारी तबीयत कैसी है? मुझे यकीन है ये तुम्हें खुश करेगा। ये एक लाइफ हैक है, कैसे एक लावा लैम्प बना सकते हैं। तुम इसे बनाना भी चाहती थी। एक सेकेंड, रुको, यहाँ यह एस्पिरिन ले लो। धन्यवाद। अब मैं इसे जल्दी से बनाऊंगा और अपनी बहन को सरप्राइज करूंगा। सबसे पहले क्या करना है? हाँ, पानी डालना है, फिर पेंट। ओह, लाल उसका फेवरेट रंग है। अब हमें सब कुछ अच्छी तरह से मिलाना है। हाँ, ऐसे। तैयार। लगता है यहाँ तेल की जरूरत है। क्या ये नारियल तेल है? चलेगा। मुझे लगता है इतना काफी होगा। और एस्प्रिन। ये <laughs> मेगा सुंदर है। मेरी बहन जरूर बहुत खुश हो जाएगी। जागो सिस, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। कहाँ? वाह, लावा लैम्प बन गया। यह मस्त है। धन्यवाद, तुम जीनियस हो। मैं इसे अपनी जगह पर रखूंगी। मैं थक गया हूँ। ओह, यह क्या? कितने जोर से चोट लगी। ये लो। मैं इसे बाद में देखूंगा, पहले मुझे बहन को खोजना है। ओ माँ! ओह, मैं मुश्किल से बच पाया। माफ करना, मैं गलती से इसे भूल जाओ। बेहतर होगा तुम इसे देखो। यह जांच करने लायक है। मेरे पास कुछ बलून्स बचे हैं। चलो किचन में चलते हैं। वाह, इस एक्सपेरिमेंट के लिए हमें सोडा और सिरका की जरूरत होगी और एक फनल भी। अब मुझे एक बैलून दो। अच्छा ठीक है, लो। अब हम इसे फनल पर कसकर लगाते हैं और इसे सोडा से भरते हैं। सुपर। अब हम सिरका पर यह गुब्बारा डालेंगे। और तुम तैयार हो? पहले से कहीं ज्यादा। तो फिर शुरू करते हैं। वाह, देखो यह फूल रहा है। वाह, यह अद्भुत है, हॉगवर्ट्स के जादू की तरह। यह फटेगा तो नहीं? ओह, कुछ दिलचस्प। मुझे एक नया रेनबो लाइफ हैक मिला है। इसे तुरंत ब्रिटनी को दिखाना होगा। नहीं, देखो मैं शेफ हूँ। ओह, वह क्या था? क्या तुम गिरने वाले थे? चोट तो नहीं लगी? सब ठीक है। देखो मुझे क्या मिला है। क्या कहती हो?
ठीक है, चलो इसे देखें। मुझे स्केट दो। क्या? नहीं, ये मेरा फेवरेट स्केट है। इसे अच्छे तरीके से दे दो। किसी हाल में नहीं। रुको, मेरे पास एक आइडिया है। पापा का लैपटॉप कैसा रहेगा? मुझे उसके लिए खेद नहीं है। अच्छा ठीक है, चलो मैं पेंट स्प्रे करने जा रही हूँ। कितना सुंदर, तुम्हें पसंद आया? वाह! और अब क्रीम। मैं सूरज बनाऊंगी। अब इस पर काला रंग लगाना है और फिर पानी से धो देना है। वाह, बहुत सुंदर। कूल, तुमने लैपटॉप को कितनी खूबसूरती से सजाया है। पापा खुश हो जाएंगे। शाबाश बहन। क्या यह कैट food है? यह लो दोस्त, खाओ। वाह, बहुत बढ़िया। ब्रिटनी, तुम्हें विश्वास नहीं होगा कि मुझे क्या मिला है। वहाँ क्या है? वाह, मुझे भी यह चाहिए। चलो इसे करें। मैं कुछ कैंडी डालने जा रही हूँ। ओह, वे प्लेट पर कितने अच्छे से कूद रहे हैं। ओहो, तुम इसे फैलाओ और मैं पानी लेता हूँ। अरे, इसे लाइफ हैक के लिए बचाओ। खैर ठीक है। वाह, यह नहीं हो सकता। ओह वाह, तुम अद्भुत हो। तुम्हें स्ट्रॉ चाहिए? बढ़िया आइडिया। यह मस्त है, देखो। <laughs> यह मजेदार है, तुम्हें खुद को देखना चाहिए। <laughs> ओह, बिल्ली की आंखों को देखो, उसने भी स्किटल्स पी लिया। <laughs> ओह, कितना डरावना। अरे, पॉपकॉर्न कहाँ है? क्या यह खत्म हो गया है? ओह नहीं, केवल दाने बचे हैं। यह अच्छा नहीं है। एक मिनट रुको। मुझे याद आया, कल मैंने एक कूल लाइफ हैक देखा था। तुम्हें क्या लगता है? मुझे इसे देखने दो। वाह, यह अच्छे समय पर याद आ गया। चलो कुछ और पॉपकॉर्न बनाते हैं। हमारे पास एक फ्राइंग पैन है। दाने भरे, बस कुछ देर और तैयार। क्या हम स्किटल्स भी मिलाएंगे? शायद यह सच हो कि कैंडी पॉपकॉर्न को रंग सकती है। काश यह काम कर जाए। मुझे बहुत भूख लगी है। ओह, तुमने ये देखा? हाँ, यह काम कर रहा है। ओह, पॉपकॉर्न उड़ रहा है। हाँ, बस। अरे एक कुछ करो। ओ, ढक्कन कहाँ है?
ओह, लगता है अब सब ठीक है। देखो, वाह, ओह हाँ, ये मस्त है। ओह, भुक्खड़ कहीं के, तुम ही पेटू हो। <laughs> ये अच्छा था, हमने अच्छा किया। मुझे अपने भाई के लिए अंडे से कुछ स्वादिष्ट बनाना होगा। मेरे पास एक अच्छा आइडिया है। मुझे एक कटोरे में कुछ अंडे तोड़ने की जरूरत है। वाह, ऐसे। और फिर थोड़ा दूध डाले।
All right, all right, all right.
दूध डल गया। अब इसमें थोड़ा नमक मिलाएंगे और इसे मिक्सर से फेंटे। ये एक अद्भुत ऑमलेट मिक्सचर बन गया है। अब हमें इसे अवन में डालना होगा। इसे बेक होने देते हैं।
Okay.
और अब हम इसे निकाल सकते हैं। वाह, स्वादिष्ट खुशबू आ रही है। What? ओह नहीं, मैं पूरी तरह से भूल गई कि ऑमलेट अवन में था। ओह, मेरे हाथ जल गए, बहुत जलन हो रही है। ओह, लगता है अब सब ठीक हो गया। अब हमें ऑमलेट को एक प्लेट पर रखना है और इसे एलेक्स को परोस सकते हैं। मैं एक अद्भुत कुक हूँ। चलो इसे जल्द से जल्द उसके पास ले जाएं। बेलिसिमो। ओह, नहीं, आउच, कितने जोर से चोट लगी। मेरा पैर, मेरा बेचारा दर्द से तड़पता पैर। मुझे इसे जल्दी से फूंक मारकर ठीक करना होगा। ओह नैन्सी, तुम यहाँ हो? कोई काम था क्या? तुमने क्या बनाया है? यह अजीब लग रहा है। मुझे वह दो। और गंध से भी कुछ समझ नहीं आ रहा है। क्या मुझे इसे चखकर देखना चाहिए? ओह, आशा करता हूँ कि तुम मुझे कोई जहर नहीं खिला रही हो। यह अच्छा है। यह जेली जैसा दिख रहा है। चलो इसे खाता हूँ, बुरा नहीं है। मुझे यह पसंद आया। क्या तुम इसे चखना चाहती हो? हाँ, मुझे चाहिए। इससे एक टुकड़ा। अरे एलेक्स, तुमने क्या किया है? तुम कितने गंदे हो। लेकिन यह funny था। चलो अब खाना बनाते हैं और खेलते हैं। ये यहाँ अंडा है। क्या यह चिकन है? क्या मैंने तुम्हारा अंडा ले लिया? वाह, मेरे पास एक आइडिया है। मुझे तुरंत एक ग्लव की जरूरत है। चलो अब इसे फुलाएं। ओ माफ करना चिकन। हम इसे एक कप पर लगाएंगे और फिर एक अंडे को मग में तोड़ते हैं। बढ़िया। अब हम सब कुछ निचोड़कर मिलाते हैं। <laughs> मुझे छेद बनाने के लिए एक सुई चाहिए। वाह, एक पैटर्न बनाते हुए पैन में सब कुछ डालेंगे। वाह, मैंने इसे खूबसूरती से किया है। ये असली एग रोल है। इसे जल्दी एलेक्स को दिखाने की जरूरत है। मुझे कौन सा खींचना चाहिए? हाँ, यह बिल्कुल ठीक रहेगा। टावर किसी हाल में गिरना नहीं चाहिए। ओ नहीं, एलेक्स, यहाँ क्या चल रहा है? तुम ठीक तो हो? मैं तुम्हारे लिए एक नया ट्रीट लाई हूँ, तुम इसे चखोगे? जल्दी उठो, मैं तुम्हारी मदद करती हूँ। यहाँ, यह लो। क्या तुमने फिर से कुछ पकाया? चलो इसे खा कर देखें। अच्छी खुशबू आ रही है। वाह, यह स्वादिष्ट है। लाजवाब। क्या तुम भी खाना चाहती हो? वाह, स्वादिष्ट। रेसिपी को 5 स्टार। वाह, क्या मैंने एक दुर्लभ शुतुरमुर्ग को खोज लिया है? वहाँ वह बैठी है। कितनी सुंदर। ओह, तुम बहुत प्यारी हो। ओह गॉड, मुझे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा है। छोटी चिड़िया, तुम इतना बड़ा अंडा कैसे दे सकते हो? वाह, इससे जरूर कुछ बहुत स्वादिष्ट बन सकता है। चलो इसे खोलें। वाह, अंदर बड़ा अंडा है। कूल, मुझे तुरंत इसे पकाने की जरूरत है। मुझे लगता है कि यह बॉयलर मेरी मदद करेगा। ओह, कितना गर्म है। मुझे इसी की जरूरत थी। अंडे को पूरा पकाने के लिए हमें बस थोड़ा इंतजार करना होगा और अब मैं थोड़ा आराम कर सकती हूँ। वाह, क्या यह तैयार हो गया? तो चलो एलेक्स के पास चले। तुम बहुत सुंदर हो। मैं तुम्हें कब से कहना चाहता था। अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्या वे किस करने जा रहे हैं? अच्छा होगा मुझे किस कर ले। <laughs> ये तुम्हारे लिए शर्मनाक है, लेकिन मुझे पता है कि इसे कैसे ठीक किया जाए। मैं अपनी नई डिश लाई हूँ। यहाँ दो, मैं इसे चख कर देखता हूँ। इससे अजीब तरह की बदबू आ रही है और यह दिख भी कुछ ऐसा ही रहा है। खैर, मैं ट्राई करता हूँ।
Oh my.
यह बहुत खराब है। 1 स्टार और 1 डॉट। अंडा बहुत अच्छा है। मैं इसे एक वॉफल मेकर में पकाऊंगी। आउच, चोट लगी। लेकिन यह टूट गया। मैं इसे वॉफल मेकर में डाल देती हूँ और फिर इसे बंद कर देती हूँ और थोड़ा इंतजार करना होगा। सब कुछ तैयार है। अब इसे एक प्लेट पर रखना होगा और इसे एलेक्स को सर्व करती हूँ। उसे यह जरूर पसंद आएगा। और अब सबसे अच्छा खिलाड़ी एलेक्स रिंग में जाता है और अपनी टीम के लिए बास्केटबॉल वर्ल्ड कप लेता है। हाँ, ये आउच एलेक्स, दर्द हो रहा है। ओ नहीं, क्या मेरे माथे पे ब्रूज बन जाएंगे? खैर चलो इसे भूल जाओ। मैं तुम्हारे लिए एक नया ट्रीट लाई हूँ। मुझे बहुत भूख भी लग रही है। मैं इसे खाता हूँ। स्वादिष्ट। इसे 5 स्टार मिलना चाहिए। वाह। हेलो मछली, मैं खुले समुद्र में तुम्हारे साथ तैरना चाहती हूँ, लेकिन अभी मैं केवल एक एक्वेरियम ही खरीद सकती हूँ और तुम मेरे लिए उपयोगी हो सकते हो क्योंकि तुम साधारण मछली नहीं हो। हम तुम्हारा उपयोग अभी खाना पकाने में करेंगे। तुम व्हाइट से योक को पूरी तरह से अलग कर सकती हो। <laughs> अभी
Yes!
अंडा टूट गया। और अब तुम्हारी बारी। योक्स और वाइट्स अलग। तुम बहुत अच्छी हो, तुमने आसानी से कर लिया। चलो गाल पर वापस जाओ। वाह, यह कटल फिश कहाँ से आई? वाह, वो मेरे लिए इंक लेकर आई है। कूल, मैं वाइट्स को काला कर सकती हूँ। बहुत बढ़िया। अब पैन में सब कुछ डालना बाकी है। मेरे पास उल्लू के आकार में एक सांचा है जिसके ऊपर बड़ी आंखें हैं। अब मुझे अपना योक चाहिए, मैं उन्हें इन आंखों में डाल दूंगी। सुंदर। अब सब कुछ एक प्लेट पर रख लेंगे और मोल्ड निकाल देंगे। वाह, कमरे के चारों ओर स्केट करना बहुत अच्छा है। ओह नैन्सी, हाय। ओ नहीं, मैं गिर रहा हूँ, मुझे पकड़ो। मेरे हाथ, मैं तुम्हारे लिए एक नई डिश लेके आई हूँ। मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। ऐसे गिरने के बाद तुम्हें कुछ स्वादिष्ट खाने की जरूरत है। लो खाओ। वाह, क्या यह फ्राइड एग है? इसकी आंखें बहुत मजेदार है, स्वादिष्ट है। कूल, बहुत अच्छा। मैं इसे भी खाकर देखता हूँ। मुझे अपने भाई को सरप्राइज करने के लिए एक नई रेसिपी लाने की जरूरत है। अंडा, आप यहाँ कहाँ से आए? और रंगीन पेंसिल। मेरे पास एक अच्छा आइडिया है। मुझे कुछ अंडे उबालने की जरूरत है। यह तैयार है। और अब हम अंडे को रंगीन पेंसिल के साथ एक फिल्म में मोड़ते हैं और फिर इलास्टिक बैंड के साथ सब कुछ टाई करते हैं। और अब रबर बैंड से छुटकारा पा सकते हैं। फिल्म और पेंसिल हटा दे। और अब मैं आपको सबसे दिलचस्प चीज दिखाऊंगी। अब हम अंडे को एक फूल की तरह काटेंगे। कितना सुंदर! एलेक्स को यह जरूर पसंद आएगा। वाह, मेरा फेवरेट गम। वाह, ये कितना लंबा है। मैं अब तुम्हें खाने जा रहा हूँ। और तुम बहुत स्वादिष्ट हो। वाह, मैंने कितना बड़ा बबल बनाने का सपना देखा था और ये रहा बड़ा। एलेक्स हाय। यह बबल कहाँ से आया? मुझे उसे छुटकारा पाना है। ये अच्छा है कि मैं अपने साथ एक पेंसिल ले आई थी। इसे उड़ा दो। एलेक्स, तुम कैसे हो? मैं ठीक हूँ, केवल गम में ढका हुआ हूँ। क्या तुम मेरे लिए कुछ लाई हो? मुझे तुम्हारे नए डिश को ट्राई करने में खुशी होगी। वाह, ये फूल बहुत अजीब लग रहे हैं। क्या मुझे उन्हें पेंसिल से खाना है? ठीक है, चलो ट्राई करता हूँ। वाह, कितना स्वादिष्ट। बहुत अच्छा। दादी ने आयरन इधर ही छोड़ दिया है, जिसका मतलब है मैं इस पर काम करूंगी। हमें बस ये देखना है कि यह गर्म हो।
हाँ बिल्कुल सही। चलो उसे किचन में ले चले। मुझे अंडे चाहिए। ओह हेलो सभी अंडों के राजा और रानी, मुझे खेद है लेकिन मुझे आपके छोटे को लेने की जरूरत है। हेलो लिटिल एग प्रिंस, अब आप अंडा राज के लिए अपना कर्तव्य पूरा करेंगे। आपको पकाया जाएगा और खाया जाएगा। मैंने विशेष रूप से आपको दिल के आकार में बनाया है ताकि सभी जान जाए कि मैं कितने प्यार से खाना पकाती हूँ। अब केवल स्वाद के लिए थोड़ा नमक डालना बाकी है। अब एलेक्स के पास जाने का समय है। एलेक्स, मैं तुम्हारे लिए स्वादिष्ट खाना लेकर आई हूँ, जागो। फिर से पूरी रात गेम खेल रहा था। अगर एलेक्स खुद से नहीं जाग रहा है तो मैं उसे जगाने के लिए कुछ करूंगी। एलेक्स उठो, मेरी नई डिश ठंडी हो जाएगी और इसका स्वाद उतना अच्छा नहीं होगा। जागो। वो कितने आराम से सो रहा है, मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सकती। मुझे ऐसा तरीका चाहिए जो किसी को भी जगा दे। हाँ बिल्कुल, हाथ, उंगलियां, मैं उसे थोड़ा गुदगुदी कर सकती हूँ। जागो। <laughs> यह काम किया। ओह नैन्सी, फिर कभी ऐसा मत करना। मैं अभी ट्राई करता हूँ। यह स्वादिष्ट लग रहा है। अद्भुत, बहुत अच्छा, धन्यवाद। अब मैं सो सकता हूँ। तुम्हें पता है मैं तुम्हें भी हरा सकती हूँ। ओ नहीं, मैं गिर रहा हूँ। नैन्सी मुझे पकड़ो। ओह सॉरी, तुम्हें पकड़ने का समय नहीं था। चोट लग गई। नैन्सी, मेरी पीठ में बहुत दर्द हो रहा है। मेरी कुर्सी भी टूट गई। अब मैं किस पर बैठकर गेम खेलूंगा?
Oh, really?
मेरे पास एक अच्छा आइडिया है। मैं तुम्हारे लिए एक नई कुर्सी बनाऊंगी, चिंता मत करो। खैर, मैंने आज एक दर्जन से अधिक अंडे का इस्तेमाल किया है। एक होल्डर जरूर डस्टबिन में होगा। चलो उसे खोजे। इधर कचरा, कचरा। ओह, यह भी नहीं।
Oh.
ओह, यह वहां है। हाँ, एलेक्स की नई कुर्सी के लिए मुझे न केवल कुछ दर्जन अंडे के पैक की जरूरत होगी, बल्कि अलग अलग रंगों के साथ पानी भी चाहिए होगा। इसमें मैं सभी स्टैंड को रंगीन कर सकती हूँ। अलग अलग रंग में इसे रंगूंगी ताकि कुर्सी सुंदर, चमकदार और रंगीन हो जाए। वाह, यह कितना अच्छा लग रहा है। बिल्कुल सही। और अब मुझे ऊपर बहुत सारे रंगीन पॉम-पॉम लगाने की जरूरत है ताकि एलेक्स कुर्सी पर आराम से बैठ सके। वाह, बहुत सुंदर। बिल्कुल सही। एलेक्स को इसे तुरंत दिखाना होगा। ओह, यह कितना भारी है। इसके गिरने से पहले जल्दी से इसे ले जाना होगा। हाय, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाई हूँ। यह तुम्हारी नई कुर्सी है। नई कुर्सी? तुमने मेरे लिए कुर्सी बनाई? वाह, यह कितना नरम और रंगीन है। मुझे सच में यह पसंद आया। मुझे इसकी जांच करनी चाहिए। वाह, हम सच में इस पर बैठ सकते हैं। कितना अच्छा। धन्यवाद नैन्सी। चलो फिर से गेम खेलते हैं।